हेलो दोस्तों, welcome to accounting seekho। दोस्तों, आज की इस video में हम समझेंगे Joint Stock Company के बारे में, जिसे हम Company के नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि इससे पहले की वीडियोस में हम sole proprietorship और पार्टनरशिप business के बारे में जान चुके हैं, तो sole proprietorship business का एक disadvantage यह था कि वह जो सोल प्रोप्राइटर था वह अकेला व्यक्ति होता था और उसी को सारी चीज़ें मैनेज करनी पड़ती थीं, तो वह अपना business बड़े स्केल पर नहीं कर पाता था। इस कमी को पूरा करने के लिए partnership firm का एक रूप सामने आया कि अकेला व्यक्ति सारी चीज़ों को मैनेज नहीं कर सकता है, तो इस पार्टनरशिप में दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर उस काम को करने लगे। पर इस पार्टनरशिप में भी कुछ कमियां थीं, कुछ इसकी लिमिट्स थी कि मिनिमम दो पर्सन हो सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सौ लोग हो सकते हैं, तो इसको और ज़्यादा ब्रॉड लेवल पर करना काफ़ी मुश्किल था। और इसके साथ ही साथ पार्टनर्स की जो लाइबिलिटीज़ होती थी वह अनलिमिटेड थी। अनलिमिटेड लाइबिलिटीज़ का मतलब अगर वो किसी तरह के लोन को पे नहीं कर पाते हैं, उनकी जो अलग-अलग लाइबिलिटीज़ हैं उनको वो पूरा नहीं कर पाते हैं, तो उनकी जो पर्सनल असेट्स हैं, जो पर्सनल प्रॉपर्टीज़ हैं, वह भी उनके business के लिए यूज़ की जा सकती हैं। तो मनोवैज्ञानिक दृष्टि से यह किसी भी पार्टनर को सही नहीं लगता था। तो इस तरह ऐसे संगठन की खोज की गई जिसमें sole proprietorship और partnership firm की कठिनाइयाँ या इसके disadvantage जो होते हैं वो सब ना हो। तो इस तरह business की एक नई फॉर्म का जन्म हुआ जिसे हम Company कहते हैं। इसका पूरा नाम Joint Stock Company है, पर यह Company के नाम से ही ज़्यादा पॉपुलर है। इसमें बहुत सारे मेंबर्स होते हैं और सारे मेंबर्स की जो लाइबिलिटी होती है, जो दायित्व होता है, वह सीमित होता है, लिमिटेड होता है। इस तरह इस Company में बहुत सारे लोग मिलकर business को करने के लिए आगे आते हैं। इस Company की लॉ की नज़र में एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, इसकी एक अलग पहचान होती है जो कि एक आर्टिफिशियल पर्सन होती है। यह Company लार्ज स्केल पर बिजनेसेस को करने के लिए सूटेबल होती है जहां बहुत ज़्यादा कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है। इस तरह अभी मैंने आपको बताया कि इस Company में मेंबर्स की संख्या ज़्यादा होती है और ज़्यादा मेंबर्स होने से बड़ी मात्रा में कैपिटल को इकट्ठा करना भी पॉसिबल हो पाता है। इस तरह इसकी एक छोटी सी Definition निकलकर सामने आती है। A company is an association of person formed for carrying out business activities and has a legal status independent of its members. जब बहुत सारे लोग मिलकर एक साथ कोई एक organisation बनाकर काम करते हैं तो वह एक Company कहलाती है जिसका लीगल स्टेटस होता है, जो अपने डॉक्यूमेंट के थ्रू रजिस्टर्ड होती है। इस Company की एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, खुद की एक पहचान होती है, आइडेंटिटी होती है। लॉ की नज़र में वह एक आर्टिफिशियल पर्सन बन जाती है जिसके पास अपने खुद का नाम, उसकी कॉमन सील या सिग्नेचर होती है। तो इस तरह हम यह कह सकते हैं कि sole proprietorship businesses के लिए रजिस्ट्रेशन कराना ज़रूरी नहीं होता है। partnership firm के लिए यह रजिस्ट्रेशन कराना ऑप्शनल है, वह चाहे तो इसे करा सकते हैं, पर एक Company के लिए रजिस्ट्रेशन कराना कंपलसरी होता है, अनिवार्य होता है, इसे रजिस्ट्रेशन कराना ही पड़ता है।
इस तरह आगे है, When a group of persons divide the capital of a company into transferable shares, a joint stock company is formed. जब लोगों का समूह या ग्रुप ऑफ पर्सन्स एक Company की कैपिटल को बांट देते हैं, किसमें? एक ट्रांसफरेबल शेयर्स में, मीन्स अलग-अलग शेयर्स में इन्हें बांट दिया जाता है जिसे खरीदा और बेचा जा सकता है। साथ ही इस शेयर को किसी दूसरे को ट्रांसफ़र भी किया जा सकता है, तब Joint Stock Company बनती है। तो इस तरह एक Company की कैपिटल के अलग-अलग हिस्से हो जाते हैं और एक हिस्से को, एक पार्ट को हम शेयर कहते हैं। जो इस एक शेयर को खरीदता है वह उस Company का शेयर होल्डर कहलाता है। इस तरह जितने भी अलग-अलग शेयर होल्डर्स होते हैं वह आपस में मिलकर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को इलेक्ट कर सकते हैं, उनका चुनाव कर सकते हैं। अब ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन होते हैं? तो ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कुछ लोगों की एक टीम होती है जो उस Company के ऑपरेशंस को मेंटेन करते हैं, उसे चलाते हैं। अब आगे इसकी एक Definition देखते हैं। A joint stock company is an artificial person, invisible, intangible and existing only in the eyes of law. यह Definition दी गई है चीफ जस्टिस मार्शल के द्वारा। इसका मतलब यह है कि एक Joint Stock Company या जिसे हम Company के नाम से भी जानते हैं, तो यह एक आर्टिफिशियल पर्सन होती है जो अदृश्य है, जिसे हम देख नहीं सकते हैं, इनटेंजिबल है, जिसे हम टच भी नहीं कर सकते हैं, और यह Company कानून की नज़र में विद्यमान है, एग्जिस्ट करती है। तो इस तरह आप इसकी Definition लिख सकते हैं। अब आइए आगे जानते हैं features of joint stock company और company. The main features of joint stock company are as follows. तो Joint Stock Company के जो जो मेन features हैं उसको हम यहाँ आगे नीचे लिखे हुए हैं, इनको एक एक करके समझेंगे। इसे हम कैरेक्टरिस्टिक्स में भी लिख सकते हैं। अगर क्वेश्चन आता है कि characteristics of a company, characteristics of a joint stock company, तो भी हम इन्हीं सारे पॉइंट्स को लिखेंगे। तो इसमें इसका सबसे पहला फीचर है artificial person created by law. Company कानून के द्वारा बनाई गई एक आर्टिफिशियल पर्सन है जिसका एक नाम और कॉमन सील होती है, एक सार्वमुद्रा होती है या यूँ कहें सिग्नेचर होती है, जो एक पर्सन की ही तरह अपने नाम से किसी चीज़ को परचेज और सेल कर सकती है। इस तरह यह Company उस कॉमन सील को, मोहर को लगाकर कोई भी काम कर सकती है। बस इस Company में फीलिंग और इमोशंस नहीं होते हैं। तो इस तरह इस Company का निर्माण विधान के द्वारा ही किया जा सकता है, यानी यह एक आर्टिफिशियल पर्सन होता है जो लॉ के द्वारा ही, एक कानून के द्वारा इसे बनाया जाता है।
इसका दूसरा फीचर है सेपरेट लीगल एंटिटी। इस Joint Stock Company की खुद की एक अपनी लीगल एंटिटी होती है, मतलब खुद की अपनी एक पहचान होती है जो किसी भी असेट्स को खरीद और बेच सकती है। एक Company की जो एग्जिस्टेंस होती है, जो उसका अस्तित्व होता है, वह उसके शेयर होल्डर्स, उसके डायरेक्टर्स, प्रमोटर्स, इन सबसे अलग होता है और यह एक इंडिपेंडेंट होती है। मतलब एक Company के शेयर होल्डर्स या किसी मेंबर की डेथ हो जाने से उस Company पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, उस Company पर कोई असर नहीं पड़ता है, वह Company चलती रहती है, क्योंकि Company की जो आइडेंटिटी होती है वह अलग होती है। sole proprietorship और पार्टनरशिप में ऐसा नहीं होता है, उसमें उनके business की आइडेंटिटी अलग नहीं होती है, वो सेपरेट नहीं होती है। तो यह Company की ही एक विशेषता है जिसमें एक Company की अलग पहचान होती है, उसकी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। अगला फीचर है यूज़ ऑफ कॉमन सील। तो अब हमें यह पता चल गया है कि यह जो Joint Stock Company होती है यह एक आर्टिफिशियल पर्सन होती है, पर अपने मेंबर्स की तरह यह जो Company है यह खुद से अपनी सिग्नेचर या हस्ताक्षर नहीं कर सकती है। तो इस तरह इस Company की जो एग्जिस्टेंस है, उसके जो अस्तित्व है, उसको शो करने के लिए, उसको दिखाने के लिए एक कॉमन सील उस पर लगाया जाता है, एक मोहर लगाई जाती है, जिससे यह पता चलता है कि वह जो डिसीज़न लिया गया है वह Company की तरफ से लिया गया है। तो इस तरह Company के जो भी डे टू डे फंक्शंस होते हैं, जो डेली के जो काम होते हैं, वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ही मैनेज करते हैं और इन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा लिए गए सभी डिसीजंस को Company की कॉमन सील के साथ ऑथराइज्ड किया जाना चाहिए, जिसमें Company के नाम और ऑथराइज्ड पर्सन के सिग्नेचर हैं। तो इस तरह एक Company में कॉमन सील का यूज़ किया जाता है। इसका नेक्स्ट फीचर है number of members. Indian companies act 2013 में प्रोविजंस डिफाइन किए गए हैं कि पब्लिक Company और प्राइवेट Company में कितने मेंबर्स होने चाहिए। तो पब्लिक Company में कम से कम सात मेंबर्स होने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा कितने होने चाहिए इस पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। वह Company सात से ज़्यादा कितने भी मेंबर्स को बना सकती है। मेंबर्स के जो नंबर्स हैं, जो सदस्यों की संख्या है, उस पर कोई प्रतिबंध नहीं है, कोई रोक नहीं है, वह कितने भी हो सकते हैं। पर प्राइवेट लिमिटेड Company के लिए मिनिमम दो मेंबर्स और मैक्सिमम पचास मेंबर्स अलाउड हैं। इसकी अगली विशेषता है limited liability. Joint stock company में Company के जो शेयर होल्डर्स होते हैं उनकी जो लाइबिलिटी होती है वह लिमिटेड होती है, सीमित होती है। मतलब कि उनका जो भी दायित्व है वह उनके परचेज किए गए शेयर्स तक ही सीमित होता है। किसी भी सिचुएशन में उन्हें शेयर की बकाया अमाउंट से ज़्यादा अमाउंट पे करने को नहीं कहा जा सकता है। वह Company उनकी पर्सनल असेट्स को पे करने के लिए नहीं कह सकती है। तो इस तरह एक Company की जो लाइबिलिटी होती है वह लिमिटेड होती है, सीमित ही होती है। इसका नेक्स्ट और लास्ट फीचर है ट्रांसफ़र ऑफ शेयर्स फ्रीली।
Means transferable shares. Company के जो शेयर होल्डर्स होते हैं वो बिना किसी से कंसल्ट किए अगर वे चाहें तो अपने शेयर्स किसी दूसरे पर्सन को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बस प्राइवेट Company पर शेयर्स को ट्रांसफ़र करने पर रोक है। तो इस तरह इस पब्लिक Company के जो शेयर्स होते हैं वो ट्रांसफ़रेबल होते हैं, वो दूसरों को ट्रांसफ़र किया जा सकता है। तो दोस्तों बस आज की video में इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं और ऐसे ही एजुकेशनल कंटेंट को पसंद करते हैं, इन्हें आगे देखना चाहते हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है। आगे आपको ऐसी ही और अलग-अलग सब्जेक्ट से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेंगी, तो नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना मत भूलिएगा। इसके साथ ही अगर आप यह जानना चाहते हैं कि कौन-कौन सी वीडियोस मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं, तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर इसे एक बार चेक कर सकते हैं। अलग-अलग सब्जेक्ट से रिलेटेड आर्टिकल्स को पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट accounting seekho पर विजिट भी कर सकते हैं और hand written PDF notes download करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.